नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 31 मई को 11वीं किस्त ट्रांसफ़र कर दी गई है, लेकिन यह 11वीं किस्त किन किसानों के बैंक खाते में नहीं भेजी गई है या फिर नहीं भेजी जाएगी, उसकी लिस्ट हम आपको यहाँ पर दिखाने वाले हैं। वह कौन-कौन किसान हैं जिनको 11वीं किस्त नहीं दी गई है, उसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अगर आप भी जानना चाहते हैं और आप भी वह लिस्ट देखना चाहते हैं तो आप अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। दोस्तों, आप किस प्रकार से अपना नाम देख सकते हैं कि आपका नाम उस लिस्ट में है या नहीं, तो आप अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। अगर आपका वहां पर नाम है तो दोस्तों आपको 11वीं किस्त नहीं मिलने वाली है। ठीक है, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको सही समय पर सही सटीक जानकारी प्रोवाइड कराई जाती है, सही जानकारी दी जाती है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana की ऑफिशियल वेबसाइट पर। जैसे कि आप देख रहे हैं, हम आ चुके हैं प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana की ऑफिशियल वेबसाइट पर। दोस्तों, वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप क्लिक करके सीधा इस ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आप आ सकते हैं। अब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर दिया गया है कि 10वीं किस्त का जो भी बायोडाटा है वह दिया गया है। यानी कि अभी दोस्तों यह साइट अपडेट नहीं हुई है। हालांकि 31 मई को दोस्तों 31 मई को 11वीं किस्त सरकार द्वारा ट्रांसफ़र कर दी गई है। चलिए जान लेते हैं कि किन-किन किसानों को 11वीं किस्त नहीं दी जाएगी। तो सिंपली दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे डैशबोर्ड का ऑप्शन, यानी कि यहाँ पर डैशबोर्ड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पर आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट करना होता है, डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करना होता है, तहसील का नाम सेलेक्ट करना होता है और गांव का नाम सेलेक्ट करना होता है। चलिए यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको अपने राज्य का नाम सेलेक्ट करना है, जो भी आपका राज्य है। जैसे कि मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो उत्तर प्रदेश का के ऊपर यहाँ पर क्लिक करते हैं, इनके उत्तर प्रदेश को चुन लेते हैं।
अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर एग्जाम्पल तौर पे मैं कोई भी डिस्ट्रिक्ट ले लेता हूँ। आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों वह आप यहाँ पर ले लेंगे। इस प्रकार से आपको यहाँ पर दिखाई देगा। ठीक है दोस्तों, चलिए मैं यहाँ पर एक जो जिला है वह ले लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको अपना जो तहसील है वह तहसील आपको यहाँ पर सिलेक्ट करनी होती है। तो यहाँ पर मैंने एक तहसील ले ली है। अब दोस्तों उसके बाद यहाँ पर आपके गांव का नाम आपको दिखाई देगा, यानी कि आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर अपने गांव का नाम सेलेक्ट करना होता है। उसके बाद दोस्तों आप लास्ट में देखेंगे यहाँ पर शो का ऑप्शन दिया गया है, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का जो स्टेटस है, जो ऑप्शन है, इनके जो पोर्टल है वह ओपन आ जाता है, ओपन हो जाता है। नेक्स्ट पेज आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अब दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि किन किसानों को यह पेमेंट मिल चुका है, इनके कितने फार्मर यहाँ पर रजिस्टर्ड हैं, कितनों को यहाँ पर पेमेंट मिल चुका है, कितनों को यहाँ पर अप्रूवल मिला हुआ है, कितनों को पेमेंट नहीं मिला है, वह संपूर्ण जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आसानी से दोस्तों आप यहाँ पर आ सकते हैं। आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से क्लिक करना है जिस प्रकार से हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं, बता रहे हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख पाएंगे पेमेंट स्टेटस का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो फिर से आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इस गांव में बहुत ही कम किस्तें जो हैं वह मिली हुई है, यानी कि दो दो किस्तें ही इस गांव में मिली हुई है। हालांकि 11वीं किस्त दोस्तों ट्रांसफ़र की गई है, लेकिन इनको केवल दो ही किस्त अब तक मिल पाई है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे सभी किसानों का बायोडाटा यहाँ पर दिया गया है। चलिए जान लेते हैं कि क्या reason है और क्यों यहाँ पर इनको किस्त नहीं मिली है। तो किस प्रकार से देखेंगे तो आपको यहाँ पर दोस्तों देखना होगा, यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है, फिर इससे आगे एक ऑप्शन और दिया गया है जहाँ पर लिखा हुआ है रिसीव रिसीव्ड no payment, यानी कि पेमेंट आने का reason. ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है सबसे पहले। चलिए यहाँ पर पहले क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर आ जाता है आपका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको यहाँ पर फार्मर का नाम दिखाई देता है, यानी किसान का नाम दिखाई देता है, उनके फादर का नाम अगर आपने डाला होगा तो वो भी दिखाई देगा। कब आपने रजिस्ट्रेशन किया था वह दोस्तों आप यहाँ पर देख पाएंगे, कितनी किस्त मिली हुई है वह दोस्तों आप यहाँ पर जान पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा reason of no payment, यानी कि आपकी जो किस्त है वह क्यों नहीं आई है, क्या वजह है, वह आप यहाँ पर देख पाएंगे। अब जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद फर्स्ट नंबर पे यहाँ पर दोस्तों reason दिया गया है, इनके वजह दी गई है कि आपकी पेमेंट क्यों नहीं आई है।
तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है reject by bank as per bank account number is invalid, यानी कि जब किसान ने अपना फॉर्म भरवाया था तो उन्होंने बैंक अकाउंट नंबर गलत दिया हुआ है, ठीक है, या फिर आईएफएससी कोड गलत है, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं। आप नीचे करेंगे, नीचे देखेंगे तो आप यहाँ पर नेक्स्ट reason देख सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि bank number, sorry, bank name and IFSC code are not related to search other, यानी यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर सर्च में ही नहीं है, बैंक का नाम ही सर्च में नहीं है और जो आईएफएससी कोड है वह भी उन्होंने नहीं डाला है, या फिर दोस्तों उनका जो आईएफएससी कोड है बैंक का वह चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर आप reason देख सकते हैं। और दोस्तों इन किसानों को आपको बताना चाहेंगे कि इन किसानों को 11वीं किस्त नहीं मिलने वाली है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यह किस्त अगर आप जानना चाहते हैं किस प्रकार से लेंगे तो चलिए हम आपको यह भी जानकारी यहाँ पर दे देते हैं। तो बस आप अंत तक बने रहेगा। वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया है दोस्तों तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल के माध्यम से किसी प्रकार का भ्रमित नहीं किया जाएगा। सही समय पर सही सटीक जानकारी आपको दी जाएगी। तो I hope दोस्तों आप समझ पा रहे हो कि आप किस प्रकार से अपनी किस्त का reason देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है कि जो आपकी रुकी हुई किस्त है वह आपके बैंक खाते में आ जाए। चलिए यहाँ पर और भी किसानों का जो बायोडाटा है देख लेते हैं कि आप बता दोस्तों यहाँ पर और भी reason दिए गए हों। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर bank not registered in P F M S, यानी कि जो यहाँ पर किस्त दी जाती है दोस्तों बैंक रजिस्टर्ड ही नहीं है। और नीचे आप देखेंगे नीचे और क्या reason दिया गया है यहाँ पर, यानी कि इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर इतने ही reason दिए गए हैं। और ऐसे ही इसी तरह से आप आसानी से दोस्तों चेकआउट भी यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आप के नाम भी यहाँ पर दिया गया है, यानी कि आपका नाम भी यहाँ पर दिया गया है और आपकी भी किस्त नहीं आई है, तो आपके नाम के सामने इस प्रकार का यहाँ पर reason दिया होगा। जो भी reason दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर reject by bank as per bank account number दिया गया है, तो सबसे पहले आपको क्या कराना है, किसी भी सीएससी केंद्र पर जाना है और वहाँ पर आपको दोबारा से अपने फार्म में करेक्शन कराना है। और करेक्शन कराने के उपरांत दोस्तों, यानी कि करेक्शन कराते वक्त आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर सही देना है और आईएफएससी कोड सही देनी है। अगर और भी अदर कोई गलती हुई है या नेम में, एड्रेस में, तो आपको वह भी सही करा लेनी है, तभी आपकी जो किस्त है वह आपको मिल सकती है। तो ये थी दोस्तों आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसे लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और दोस्तों सही समय पर सही सटीक जानकारी को आप प्राप्त कर सकें। चलिए अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।